अभी उज्जैन में बहुत बड़ा रोड शो, उससे पहले महाकाल के दर्शन है। हमने प्रशासन से अपेक्षा की है कि राहुल जी की अंतर मन की इच्छा थी कि भारत जोड़ो न्याय यात्रा जब आई थी, यहाँ भारत जोड़ो यात्रा आई थी, तो उन्होंने गर्भगृह में जाकर भोलेनाथ की जो पूजा आराधना की थी, वो बड़े अभिभूत भी थे और उनको अंतर मन में अद्भुत शांति और एक ऐसा भाव जिसमें भोलेनाथ की एक ताकत, महाकाल की एक जो ताकत होती है, उसका एहसास उनको हुआ था। उसके बाद कल बदनावर में, धार में हमारी बहुत बड़ी आम सभा होगी, जिसमें आदरणीय हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष कांग्रेस कमेटी के खड़गे जी भी उपस्थित होंगे और उसके बाद ratlam में रोड शो और फिर सैलाना में रोड शो है। बात सवाल ये है कि 500 विधायक इस 5 साल 10 साल में इधर से उधर दल बदल कर ले, 150 से 200 सांसद और पूर्व सांसद कर ले, तो ये लोकतंत्र सत्रह सत्रह सरकारें गिर जाए, तो लोकतंत्र की रक्षा के लिए कांग्रेस पार्टी लड़ती रहे। आपका जो मूल दायित्व है, जो विपक्ष का भी मूल दायित्व है, लोकतंत्र को बचाना और विपक्ष को ताकत देना, उसकी भी रक्षा कांग्रेस करती रहे या ये सवाल बार बार हार जीत का करती रहे। हमने कहा था, पहले भी कहा था कि कांग्रेस पार्टी ने देश बनाया, कांग्रेस पार्टी ने देश की उन्नति कराई, कांग्रेस पार्टी ने संविधान बनाया, उसकी रक्षा और लोकतंत्र की रक्षा के लिए अपने आप को समर्पित करना पड़ेगा। फिर कांग्रेस का एक एक सिपाही, राहुल जी ने भी कहा ये बात। अब रही बात जीत हार की, मैं मानता हूं कि जैसे Madhya Pradesh में एहसास था लोगों के सद्भाव का, व्यवहार का, सत्कार का, लोगों का जुड़ाव का, भीड़ का, ऐसे जो इनने सवाल किया, रिजल्ट वैसे नहीं है, तो इसका मतलब प्रश्न तो खड़े हो रहे हैं। तो मैं मानता हूं हम सबके लिए ये प्रश्न है, कांग्रेस के लिए भी, हम सबके लिए।
हाँ जी, आप 12 साल बाद आप ये सवाल पूछ रहे हैं। 12 साल बाद सितंबर 2013 में डॉक्टर मनमोहन सिंह जी प्रधानमंत्री थे। लोकसभा में और राज्यसभा में एक प्रगतिशील और मैं समझता हूं क्रांतिकारी कानून पारित हुआ, जो अठारह का कानून में संशोधन नहीं पर पूरे तरीके से बदला कि 2013 के कानून के प्रावधान को हम पूरे तरीके से लागू करेंगे और कोई ऐसा प्रयास हम बर्दाश्त नहीं करेंगे राज्य सरकारों से उसको कमजोर करने के लिए। modi जी ने क्या किया, केंद्रीय स्तर पर हम संशोधन नहीं ला सकते, पर अब राज्यों को संशोधन लाना है वो मुक्त है, वो ला सकते हैं। और उसका नतीजा ये हुआ, Madhya Pradesh, महाराष्ट्र, गुजरात, तेलंगाना, पिछले दो साल पहले, तीन साल पहले की बात मैं कर रहा हूं। तो ये केंद्रीय कानून है, संविधान के अनुसार केंद्रीय कानून को प्राथमिकता दी जाती है हमेशा, और भूमि अधिग्रहण ऐसा विषय है केंद्रीय हमारे संविधान में जो समतल लिस्ट में है, यानी कि केंद्र सरकार की भी जिम्मेदारी होती है, राज्य सरकार की भी जिम्मेदारी होती है, पर कानून जो लाया गया है पार्लियामेंट में पारित हुआ है। तो मैं आपको फिर से कहूंगा, 2013 का कानून जो बनाया गया था उसको हम पूरी तरीके से लागू करने के लिए वचनबद्ध हैं, ये हमारी गारंटी है।
मध्य प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष जीतू पटवारी ने आज शाजापुर में प्रेस वार्ता करते हुए बताया कि मध्य प्रदेश की धरती पर भारत जोड़ो न्याय यात्रा को मिल रहे जनसमर्थन और राहुल गांधी को मिल रहे प्यार और आशीर्वाद से हम अभिभूत हैं। राहुल गांधी जी यात्रा के माध्यम से देश के किसानों, युवाओं, महिलाओं से जुड़े मुद्दे उठा रहे हैं, उसका लोग पुरजोर समर्थन कर रहे हैं। आज राहुल गांधी महाकाल के दर्शन भी करेंगे और कल धार में एक विशाल जनसभा होगी, जहां राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे जी भी शामिल होंगे। बता दें कि कांग्रेस के वरिष्ठ नेता राहुल गांधी मंगलवार को उज्जैन में बाबा महाकाल के दर्शन करेंगे। यह 20 साल में चौथा मौका है जब राहुल बाबा महाकाल के दर्शन करेंगे। इसके बाद सभा में वे लोगों के साथ हो रहे अन्याय का मुद्दा उठाएंगे। कांग्रेस पार्टी के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी इन दिनों भारत जोड़ो न्याय यात्रा पर हैं। मंगलवार को वे विश्व प्रसिद्ध श्री महाकालेश्वर मंदिर में पहुंचकर बाबा महाकाल का पूजन अर्चन करेंगे। उसके बाद रोड शो के रूप में उज्जैन की सड़कों पर निकलेंगे। फिर एक सभा को संबोधित भी करेंगे। पिछले 20 वर्षों में राहुल गांधी चौथी बार बाबा के दर्शन करने पहुंचेंगे। राहुल गांधी सबसे पहले बाबा महाकाल के दर्शन करने पहुंचेंगे। उसके बाद रोड शो के माध्यम से लोगों से मिलेंगे। देवास गेट बस स्टैंड के समीप एक सभा को संबोधित करेंगे। राहुल की इस यात्रा को लेकर पूरी तैयारी कर ली गई है। शहर को होर्डिंग और बैनर से पाट दिया गया है। एक कांग्रेस नेता ने बताया कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा दोपहर तीन बजे तक उज्जैन पहुंचेगी। यात्रा का आगमन मक्सी रोड से होगा। उज्जैन आगमन के बाद राहुल गांधी सबसे पहले महाकाल मंदिर जाकर भगवान महाकालेश्वर को पूजन करेंगे। इसके बाद भारत जोड़ो न्याय यात्रा महाकाल चौराहा से गुदरी, पटनी बाजार, गोपाल मंदिर, सराफा, सतीगेट, कंठाल, नई सड़क, दौलतगंज, मालीपुरा होते हुए देवासगेट चौराहा तक रोड शो करेंगे। वे वाहन में सवार रहकर जनता का अभिवादन स्वीकारते हुए लगातार आगे बढ़ेंगे। रोड शो के समापन पर देवासगेट चौराहे पर राहुल गांधी एक सभा को संबोधित करेंगे, जिसके बाद यह यात्रा के साथ बड़नगर मार्ग की तरफ आगे बढ़ेगी। इस यात्रा का रात्रि विश्राम उज्जैन से 30 किलोमीटर दूर इंगोरिया में होगा। इस यात्रा में शामिल होने के लिए पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ, पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह, कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी के साथ ही अन्य वरिष्ठ नेता उज्जैन आने वाले हैं।
5 अक्टूबर 2010 को कांग्रेस के सम्मेलन के दौरान राहुल गांधी बाबा महाकाल के दर्शन करने पहुंचे थे। इसके बाद 29 अक्टूबर 2018 को संकल्प यात्रा के दौरान उज्जैन आए राहुल गांधी महाकालेश्वर मंदिर पहुंचे थे। उन्होंने बाबा महाकाल के दर्शन किए थे। इसके बाद भारत जोड़ो यात्रा के दौरान 29 नवंबर 2022 को राहुल गांधी ने बाबा महाकाल के दर्शन किए थे। इसके बाद आज 5 मार्च 2024 को राहुल गांधी भारत जोड़ो न्याय यात्रा लेकर उज्जैन आ रहे हैं, जो कि बाबा महाकाल के दर्शन करेंगे। कांग्रेस ने राहुल गांधी की यात्रा के पूरे रूट पर हर स्थान पर यात्रा की सफलता की जिम्मेदारी कार्यकर्ताओं पदाधिकारी को सौंप दी है। आज स्वागत रोड शो, नुक्कड़ सभा, दोपहर भोजन, रात्रि विश्राम, संवाद और जनसभा के लिए सीनियर लीडर इंचार्ज बनाए गए हैं। एसपी प्रदीप शर्मा ने बताया कि कांग्रेस पार्टी के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी के उज्जैन आगमन को लेकर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। उन्होंने बताया कि उन्हें सीआरपीएफ और जेड प्लस सुरक्षा है, इसीलिए उनकी सुरक्षा में किसी भी प्रकार की कोताही नहीं बरती जाएगी। इसके साथ ही बताया कि बाहर से दो कंपनी का बल उज्जैन बुलाया गया है। भारत जोड़ो न्याय यात्रा को लेकर पूर्व में जो तैयारी की गई थी उसमें अचानक कहीं बदलाव किए गए हैं। पहले बताया जा रहा था कि उज्जैन में निकाली जा रही यात्रा युवा अधिकार रैली के रूप में रहेगी, जिसमें राहुल गांधी अग्निवीर योजना के उम्मीदवारों, पूर्व सैनिकों, किसानों, पटवारी परीक्षार्थियों, एमपीपीएससी की तैयारी कर रहे युवाओं से चर्चा करेंगे। इसके साथ ही बड़नगर में एक महिला संवाद होने का कार्यक्रम भी आयोजित किया गया था, लेकिन सोर्स बताते हैं कि वर्तमान में ऐसे सभी कार्यक्रम नहीं हो रहे हैं। आज शाम राहुल गांधी का रोड शो शहर में निकलेगा तो सही, लेकिन उसका नाम युवा अधिकार रैली की बजाय भारत जोड़ो न्याय यात्रा ही रहेगा। इसके साथ ही बड़नगर में महिला संवाद जैसा कोई कार्यक्रम नहीं हो रहा है। यहां पर सिर्फ रोड शो का स्वागत कांग्रेस नेता मुरली मोरवाल के द्वारा किया जाएगा।